नमस्कार, अपना प्रदेश उत्तर प्रदेश Uttarakhand देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा मोहन पांडे। बुलेटिन की शुरुआत करते हुए सबसे पहले आपको बता देते हैं, वाराणसी दौरे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंडलीय समीक्षा के दौरान एक बार फिर से पुलिस, बिजली बिजली विभाग और नगर निगम को निशाने पर लिया है। कहा कि पुलिस की छवि में पहले की अपेक्षा काफी ज्यादा सुधार हुआ, लेकिन और ज्यादा सुधार होने की जरूरत है। अवैध वसूली किसी भी हाल में नहीं होनी चाहिए, बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पुलिस पब्लिक की हितैषी बने, जनता बिना डर के थाने तक आकर अपनी बात साझा कर सके, ऐसा माहौल बनाइए। इसके बाद सी एम योगी आदित्यनाथ ने बाबा काशी विश्वनाथ दरबार में दर्शन पूजन किया और प्रदेश की खुशहाली की कामना की है। मुख्यमंत्री गुरुवार को आजमगढ़ पहुंचे। योगी बीते कुछ दिनों से पूर्वांचल के जिलों का लगातार दौरा कर रहे हैं। इस दौरान उन्होंने आजमगढ़ में एक सौ तिरालीस करोड़ रुपए की पचास परियोजनाओं का लोकार्पण भी किया और शिलान्यास भी। सी एम योगी ने यहां कार्यक्रम के दौरान लोगों को संबोधित किया। इस दौरान सी एम योगी ने कहा, आजमगढ़ में जो प्रतिभा थी वो राजनीतिक संकीर्णता के कारण खत्म हो गई। ये खास रिपोर्ट देखिए।
अब तक आजमगढ़ सपा का गढ़ कहा जाता रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश में दो हज़ार बाईस उपचुनाव में भाजपा ने सपा के किले को नस्ते नाबूद कर दिया और आजमगढ़ में लंबे समय के बाद कमल खिला है। बीजेपी की जीत के बाद सपा का सियासी संकट खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। बीजेपी एक के बाद एक बड़ा सियासी झटका सपा को देती जा रही है। बीजेपी पिछले चार महीने में सपा को चार बार सियासी मात देने में सफल रही है। लोकसभा उपचुनाव में मिली जीत के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज पहली बार आजमगढ़ के दौरे पर पहुंचे हैं। मुख्यमंत्री सी एम योगी ने कहा, विकास के बल पर हमने आजमगढ़ की पहचान बदली है, अब विकास के कार्यों में कमी नहीं होगी। लोकसभा उपचुनाव में दिनेश लाल यादव निरहुआ को विजयी बनाने के लिए जनता का हृदय से आभार भी जताया और बाद में उन्होंने कहा कि जिले से हमारे सांसद विधायक भले ना जीते हो, लेकिन हमने विकास के मामले में भेदभाव कभी नहीं किया, जिससे अब दो घंटे में लखनऊ का सफर तय किया जा सकता है। जिले के लोगों का सपना था कि यहाँ विश्वविद्यालय का निर्माण हो, जिसे हमने पूरा कर दिया और नाम महाराजा सुहेलदेव विश्वविद्यालय रखा। वहीं हस्तशिल्पियों को कम ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराया, पाँच लाख नौजवानों को बिना भेदभाव के नौकरी दी, तो वहीं एक करोड़ पैंसठ लाख नौजवानों के लिए रोजगार की संभावनाएं बढ़ाई।
हम लोगों ने विगत पांच वर्ष के दौरान पांच लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी दी। आज सरकारी नौकरी की जब बात होती है तो भाइयों बहनों, कोई किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकता। आज हमारे उत्तर प्रदेश के नौजवानों के साथ कोई भेदभाव नहीं कर सकता।
नौजवान को उसकी योग्यता के अनुरूप नौकरी देना इस सरकार का कार्य है, सरकार ने किया। जो भी नौजवान आया उसको हम लोगों ने सरकारी नौकरी के साथ जोड़ने का काम किया। उसकी प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया के साथ जोड़ा, उसने नौकरी प्राप्त की, उसके साथ कोई भेदभाव नहीं हुआ। तो हम उसको उद्योग के साथ उस नौजवान को सब जोड़ेंगे और मुख्यमंत्री अप्रेंटिसशिप योजना के अंतर्गत उस नौजवान को एक निश्चित मानदेय सरकार भी उपलब्ध कराएगी और उद्योग भी उपलब्ध कराएगा, वह पढ़ाई भी करेगा, उद्योग में काम भी करेगा, अपना प्रोजेक्ट वर्क भी आगे बढ़ाता जाएगा और उसके सामने आजीविका का संकट भी नहीं खड़ा होगा। वो कहीं भी जाएगा देश और दुनिया के अंदर उसे सम्मान मिलेगा।
योगी ने न सिर्फ आजमगढ़ को एक सौ तिरालीस करोड़ रुपए से ज्यादा की विकास परियोजनाओं की सौगात दी, बल्कि आजमगढ़ में योगी का तेवर अलग नजर आया। इस तेवर में संदेश था दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव के लिए। संदेश था कि अभी तो ये महज अंगड़ाई है, चौबीस के लिए बाकी लड़ाई है। दूसरी तरफ अखिलेश यादव की करारी हार के बाद कई सवाल उठने लगे हैं। इस उपचुनाव से ये बात और पुख्ता तौर पर साबित हो चुकी है कि यूपी में जनता के बीजेपी का आधार दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है। अब ज्यादा समय नहीं रह गया जब आजमगढ़ भी बीजेपी का गढ़ कहलाएगा। ऐसे में आगामी चुनाव को लेकर दोनों पार्टी की कड़ी टक्कर फिर देखने को मिलेगी। जनता टीवी के लिए डेस्क से रेशमा की रिपोर्ट।
भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय का एक बड़ा फैसला सामने आया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की ओर से ये निर्णय लिया गया कि देश की आजादी के पचहत्तरवें अमृत महोत्सव वर्ष पर देश के सभी पुरातत्व स्मारक निःशुल्क रहेंगे। पांच अगस्त से लेकर पंद्रह अगस्त तक सभी मॉन्यूमेंट्स आम नागरिकों के लिए निःशुल्क होंगे। इसी कड़ी में संस्कृति मंत्रालय के फैसले से ताजमहल का दीदार भी निःशुल्क हो जाएगा। तो अगर आपने भी अगर आपने भी अभी तक अपने देश की सांस्कृतिक धरोहर के दीदार नहीं किए हैं तो आपके आसपास जो भी सांस्कृतिक मॉन्यूमेंट हो, जाइए और निःशुल्क उसके दीदार कीजिए, उसका इतिहास जानिए और समझिए कि आपका देश कितना खूबसूरत है। पूर्व विधायक विजय मिश्रा के बेटे विष्णु मिश्रा की निशानदेही पर असलहों का जखीरा बरामद होने पर गोपीगंज थाने में एक और मुकदमा कायम हो गया है। न्यायालय से रिमांड पर लेने के बाद गुरुवार को पूछताछ के बाद पुलिस ने उनकी निशानदेही पर अमुआ स्थित पेट्रोल पंप से ए के सैंतालीस राइफल के साथ में पिस्टल, गोली और कारतूस बरामद किए। इसके बाद उनके खिलाफ मुकदमा कायम हुआ। प्रभारी निरीक्षक ब्रजेश सिंह ने बताया कि विष्णु मिश्रा के खिलाफ धारा तीन सात पच्चीस में मुकदमा कायम किया गया है।
सपा नेता आजम खान अस्पताल में भर्ती हैं। निमोनिया और सांस लेने की तकलीफ थी, इसी वजह से उनको हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। इस दौरान लखनऊ के मेदांता हॉस्पिटल में भर्ती आजम खान से मिलने के लिए सपा प्रमुख अखिलेश यादव पहुंचे हैं। आपको बता दें कि मेदांता के critical care unit Azam Khan की लगातार इलाज कर रही है और निगरानी भी कर रही है। फिलहाल उनकी तबीयत स्थिर बताई जा रही है। अब सोचिए, सियासत भी क्या खूब खेल दिखाती है और क्या करवट लेती है। आजम खान जो इतने समय तक, लंबे समय तक जेल में बंद रहे, उनसे मिलने अखिलेश यादव नहीं गए, लेकिन आज अस्पताल में मिलने के लिए जब उनकी अहमियत का एहसास हुआ तो दौड़े दौड़े पहुंचे। वहीं यूपी के फतेहपुर जिले में सपा की सदस्यता अभियान के प्रभारी और पूर्व एम एल सी राजपाल कश्यप ने तिरंगा यात्रा पर बीजेपी पर पलटवार करते हुए कहा कि बीजेपी कभी तिरंगे के पक्ष में रही ही नहीं। ये लोग आजादी की लड़ाई में नहीं थे। आजादी की लड़ाई में इन्होंने सिर्फ माफी मांगने का काम किया। आजाद देश में इस संगठन पर प्रतिबंध लगा। सरदार पटेल ने सबसे पहले कहा आर एस एस पर प्रतिबंध लगाओ, क्योंकि ये दुनिया का सबसे खतरनाक संगठन है। ये कभी झंडे के पक्ष में नहीं रहे। जब झंडा रखा गया तब आर एस एस ने सबसे पहले विरोध किया। इन्होंने कभी नागपुर में तिरंगा नहीं फहराया। आर एस एस की शाखा में कभी आपको तिरंगा देखने को नहीं मिलेगा। भगवा झंडा लहराते हैं, तिरंगे की आड़ में भगवा का एजेंडा है। समाजवादी पार्टी इसको पूरा नहीं होने देगी।
बीजेपी कभी तिरंगा के पक्ष में नहीं रही। ये लोग तो आजादी की लड़ाई में भी नहीं थे, आजादी की लड़ाई में भी माफी मांगने वाले लोग हैं। और आजाद देश में किसी संगठन पर प्रतिबंध लगा था तो सरदार पटेल जी ने गृह मंत्री रहते हुए आर एस एस पर प्रतिबंध लगाया था कि दुनिया का सबसे खतरनाक संगठन यही है, इसलिए प्रतिबंध लगाया था। ये कभी झंडे के पक्ष में ही नहीं रहे। ये तो जब झंडा रखा गया उसमें भी यही लोग विरोध कर रहे थे, आर एस एस के लोग। और इन्होंने कभी नागपुर में तिरंगा नहीं लगाया, कभी आर एस एस की शाखा में तिरंगा नहीं लगाया, भगवा लगाते हैं। ये तिरंगे की आड़ में भगवा एजेंडा समाजवादी लोग नहीं चलने देंगे, इनको बेनकाब करेंगे।
ट्रैफिक सुधारने को लेकर भले ही बड़े बड़े दावे किए जा रहे हों और खाका तैयार किया जा रहा हो, लेकिन सड़क पर हकीकत कुछ और नजर आती है। जिस जगह पर लखनऊ कमिश्नर कल शाम को दौरा कर रहे थे, भ्रमण कर रहे थे, आज उन सड़कों पर भीषण जाम है। खास बात यह कि एक सिपाही भी दूर दूर तक नजर नहीं आता। और दावा था कि एक जिले में बीस हजार सिपाही ट्रैफिक के मुहाने पर खड़े होंगे, संभालने का काम करेंगे। दावे हवा हवाई हैं।
लखनऊ के ट्रैफिक को लेकर भले ही मुख्यमंत्री सख्त नजर आ रहे हों, डी जी पी से लेकर ए डी जी के रैंक के अधिकारी सड़कों पर हों, लेकिन इसके बावजूद लखनऊ का ट्रैफिक अभी कहीं से भी बदला हुआ नजर नहीं आ रहा है। ये पुराना लखनऊ है, आप देख सकते हैं कि सड़कों पर ई रिक्शों का जमावड़ा है और यहाँ पर आने जाने वाले लोग काफ़ी परेशान होते हैं। और ख़ास बात है कि ये सामने मेडिकल कॉलेज है जहां पर लगातार एम्बुलेंस का आना जाना लगा रहता है। इसके बावजूद यहां की ट्रैफिक व्यवस्था सालों से वैसे ही है जैसे दस साल पंद्रह साल पहले नज़र आती थी, लेकिन यहाँ पर किसी भी अधिकारी की नज़र नहीं जाती। लोग अक्सर जाम से जूझते रहते हैं। ख़ास बात यह भी है कि यहाँ पर मुहर्रम का समय चल रहा है, ए डी जी से लेकर डी आई जी, कमिश्नर सब इसी इन्हीं इलाकों में नज़र आते हैं, लेकिन इसके बावजूद यहाँ का जाम, यहाँ की जो ट्रैफिक व्यवस्था है वो पूरी तरह से ध्वस्त रहती है। सबसे अहम बात यह है कि कल कमिश्नर जो नए नवनियुक्त कमिश्नर हैं एस बी शिरोडकर, वो भी इन्हीं जगहों पर थे, इन्हीं गलियों का जायज़ा ले रहे थे। कल्बे जवाद जो मौलाना हैं उनसे मिलने गए थे और ख़ास बात है कि कल्बे जवाद का घर यहाँ से कुछ दूरी पर ही है। और ऐसे जब अधिकारी सड़कों पर होने के बावजूद अगर आप तस्वीर देखेंगे कि चौबीस घंटे बाद की ये तस्वीर है कि यहाँ पर पूरी व्यवस्था वैसी चरमराई रहती है। आम लोग जो यहाँ से गुजरते हैं, चाहे वो मरीज़ हो चाहे उनको तीमारदार हो, वो इसी तरह इसी जाम से जूझते नजर आते हैं। कैमरा पर्सन यास के साथ तौकीर किदवई, जनता टीवी, लखनऊ।
वक्त यहाँ पर छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार खबरों का सफर लगातार जारी है। बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। ब्रेक के उस पार बात अब हम उत्तराखंड की करते हैं। शहरी विकास मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने पिछले दिनों स्मार्ट सिटी के कार्यों का स्थलीय निरीक्षण किया था। सुस्त चाल की वजह से शहरी विकास मंत्री ने अधिकारियों को फटकार भी लगाई थी और कहा था कि काम जल्दी होने चाहिए। शहरी विकास मंत्री ने विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक करते हुए स्मार्ट सिटी के कार्यों को जल्द पूरा करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि शहर में जिन जगहों पर गड्ढे और नालियां हैं उन्हें जल्द से जल्द दुरुस्त किया जाए। साथ ही विभागीय अधिकारी कार्यों की गुणवत्ता पर विशेष ध्यान दें। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जगहों पर बिजली के पोल और दूसरी समस्या आने पर कार्यों में बाधा पड़ रही है, इसके लिए सभी विभागीय अधिकारी आपस में समन्वय बिठाएं और जल्द से जल्द स्मार्ट सिटी के काम को पूरा कर लें।
स्मार्ट सिटी के जो मेरे देहरादून में काम हो रहे हैं उसमें आज तमाम कामों की मेरे द्वारा समीक्षा की गई और जो मुझे जानकारी है कुछ कामों में तो वास्तव में उनकी गति थोड़ा ढीली है, लेकिन कुछ काम बहुत तेज़ी से चल भी रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आने वाले इस दो तीन महीने में बहुत से काम पूरी पूरी तरह से पूरे हो जाएंगे।
कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने बीजेपी सरकार पर जमकर हमला बोला है। माहरा ने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार के खिलाफ बोलने वाले लोगों पर केंद्र सरकार बदले की भावना से कार्रवाई करती है। केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल उन पर दबाव बनाने के लिए किया जाता है और जो बीजेपी के पक्ष में उस पर कार्रवाई नहीं होगी, जो बीजेपी से बाहर उस पर तत्काल कार्रवाई होगी। साथ में करण माहरा ने इस दौरान ये भी कहा कि हम महंगाई और तमाम अन्य मुद्दों को लेकर के पांच अगस्त को राजभवन के घेराव का काम करेंगे।
कांग्रेस हर जिले में पचहत्तर किलोमीटर कम से कम एक यात्रा निकाल रही है, जिसमें स्थानीय समस्याओं के साथ साथ राष्ट्रीय क्रांति के समय जो जो घटनाएं घटी उनके विषय में चर्चा, बेरोजगारी पे चर्चा, माता बहनों बहनों के साथ गांवों में चौपाल लगा के उनके स्वास्थ्य विषयों पे चर्चा, बेरोजगारी पे चर्चा, महंगाई पे चर्चा और दूध, दही, छाछ, आटे पे लगने वाले जी एस टी पे चर्चा, ये मेन विषय उस यात्रा में रहेंगे।
तेरह अगस्त को देहरादून जनपद में राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन हो रहा है और जनपद न्यायाधीश और जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के अध्यक्ष का कहना है कि ऐसे सभी मामले जो आपसी सहमति और सलाह से सुलझाए जा सकते हैं उनको राष्ट्रीय लोक अदालत के माध्यम से सुना जाएगा। तो वहीं राष्ट्रीय लोक अदालत में हुए समझौते के खिलाफ किसी और अदालत में अपील नहीं की जा सकती है।
लोक अदालत में वो सारे सिविल के मुकदमे भी लगाते हैं जिनमें पक्षकार आपस में राजी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। लाभ लोक अदालत का ये है पक्षकारों को कि सिविल के मुकदमे में वो लंबी चौड़ी जो कोर्ट फीस देते हैं वो कोर्ट फीस उनकी वापस हो जाती है। लोक अदालत में मुकदमा तय होने के बाद कोई अपील नहीं होती, यानी मामला अंतिम रूप से निस्तारित हो जाता है।
प्रदेश सरकार ने विभिन्न संस्थाओं में काम करने वाले कार्यरत ठेकेदारों के पैसे में से पांच गुना रॉयल्टी काटने का आदेश दिया है, जिसके विरोध में ठेकेदारों ने आंदोलन का ऐलान किया। जिलाधिकारी के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन भेजकर देहरादून ठेकेदार कल्याण समिति ने शासनादेश निरस्त करने की मांग की है। समिति के अध्यक्ष गोविंद पुंडीर का कहना कि अगर तीन दिनों के अंदर सरकार ने निर्णय वापस नहीं लिया तो प्रदेश में सभी तरह के निर्माण कार्यों को पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा।
सबसे पहले डी एम साहब को अपना एक शांतिपूर्वक एक ज्ञापन देने हम सब लोग आए हैं। हमारी कल पूरे जिला देहरादून और जिला हरिद्वार की एक बैठक हुई थी, जिसमें हमने ये निर्णय लिया है कि कल अगर तीन दिन का हमने अपना समय दिया है सरकार को, इन्होंने हमारे पास एक अट्ठाईस तारीख को एक पाँच परसेंट पाँच गुना जो रॉयल्टी बढ़ाने का जो आदेश जारी किया है, हम उसके विरोध में पूरा प्रदेश जो है इस समय आंदोलन आंदोलन की कगार पे है। और हमने इनको चेतावनी दी है कि अगर तीन दिन के अंदर अगर इन्होंने हमारी कोई समस्या का समाधान नहीं किया तो हम पूरे प्रदेश में कार्य बहिष्कार करेंगे और पूरे तालाबंदी करेंगे।
शहरी विकास मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने पिछले दिनों स्मार्ट सिटी के कार्यों का स्थलीय निरीक्षण किया था। सुस्त चाल से जो काम तमाम चल रहे थे उनको लेकर के भी उन्होंने दिशा निर्देश दिए हैं। सावन का महीना और राम भगवान शिव के अत्यंत प्रिय हैं, तो वहीं अयोध्या नगरी अपने अंदर प्रभु श्री राम के अनेकों कहानियां और मान्यताओं को समेटे हुए। कहा जाता है कि सावन का महीना शुरू होते ही भगवान श्री राम को माता जानकी के साथ रंगमहल मंदिर के झूले पर विराजमान करा दिया जाता है। इसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए अयोध्या में भी रामलला को रजत हिंडोले पर झुलाया जा रहा है और भक्त वत्सल भगवान की छटा देखते ही बन रही है। देखिए एक खास रिपोर्ट।
Uttar Pradesh की पावन नगरी अयोध्या अपने अंदर प्रभु श्री राम की अनेकों कहानियां और मान्यताएं समेटे हुए हैं। वैसे तो सावन का महीना भगवान शिव की पूजा अर्चना के लिए जाना जाता है, पर राम का ध्यान शिव को अत्यंत प्रिय है और शिव मास में रामलला के मुखमंडल की आभा देखते ही बनती है। दूसरी तरफ सावन से जुड़ी कई मान्यताएं हैं जो भक्त को भगवान की लीलाओं के और करीब ले जाती हैं। मान्यता है कि रामलला के आंगन में एक रंग महल मंदिर है जो एक प्राचीन पद्धति और परंपरा से जुड़ा हुआ है। कहा जाता है कि सावन का महीना शुरू होते ही भगवान श्री राम माता जानकी के साथ इसी रंग महल में झूलते हैं। रामलला माता जानकी के साथ सावन भर झूलन उत्सव का आनंद लेते हैं। आज फिर वही अलौकिक छटा अयोध्या भूमि पर छाई है। वहीं अयोध्या में प्रभु श्री राम लला माता जानकी के साथ रजत हिंडोले पर विराजमान होकर अपने भक्तों को दर्शन दे रहे हैं। प्रभु के दर्शन के लिए गर्भगृह में भीड़ उमड़ पड़ी है, जहां बड़ी ही खूबसूरती से गर्भगृह को फूलों से सजाया गया है। प्रभु की ये मनमोहक छवि भक्त पूर्णिमा तक निहार सकते हैं। साथ ही हर शाम रामलला को कजरी भी सुनाई जाती है। कहते हैं जो भी रामलला को कजरी सुनाता है और रजत हिंडोले पर झुलाता है, उसकी तमाम मनोकामनाएं राम सहज ही पूरी कर देते हैं और जीवन में होता है सिर्फ मंगल। तो आप भी जाइए और करिए रामलला के मनमोहक अवतार के दर्शन और दिल में रखिए शिव का ध्यान, क्योंकि हरि हर के बिना अधूरे हैं। अयोध्या से बी एस लाठी और डेस्क से प्रतिम भौमिक की रिपोर्ट।
वक्त यहाँ पर छोटे से ब्रेक का, ब्रेक उस पार खबरों का सफर लगातार जारी है। बने रहिए हमारे साथ। हमारी कामना कि आपका आने वाला कल आज से बेहतरीन भी हो और सुरक्षित भी। नमस्कार।